हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं शुभांकर आपके अपने यूट्यूब चैनल thanks all में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, यह न्यू अपडेट आया था, न्यू नोटिफिकेशन आया था। ये तीन नोटिफिकेशन आप देख सकते हो, ये पहला, दूसरा और ये तीसरा। ये आने के बाद कहीं ना कहीं जो जितने भी pearlvine होल्डर थे उनके माइंड में कई प्रकार का क्वेश्चन था कि सर बहुत दिनों से कुछ भी नया अपडेट नोटिफिकेशन नहीं देखने को मिल रहा है। चाहे बात करें हम ट्विटर की, यहाँ पर भी कुछ भी अपडेट नहीं आया था दोस्तों। यूट्यूब चैनल जो pearlvine का ऑफिशियल चैनल है वहाँ पर भी कुछ अपडेट नहीं था। फेसबुक पेज की बात करें तो यहाँ पर भी कुछ भी अपडेट नहीं दे रहा था सिस्टम। लेकिन जब से यह तीन अपडेट नोटिफिकेशन आया तो सभी को बहुत खुशी हुआ दोस्तों। चाहे कुछ भी आया है लेकिन आया तो है, कुछ तो वर्किंग कर रहा है सिस्टम, सबसे बड़ी बात है दोस्तों। और मैं लगातार कल आपको तीन वीडियो दिया, एक से बढ़कर एक। उन तीनों वीडियो में मैंने इन लाइनों का ही अच्छे से एक्सप्लेन किया। और दोस्तों बात करें जो सिस्टम ने कहा था एक दिसंबर 2022 को हम निलंबित कर देंगे डीपी से टोकन फार्मिंग, उसके ऊपर भी नोटिस आया था दोस्तों, वो भी मैंने आपको दिखाया था, लेकिन एक बार फिर दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर क्या लिखा हुआ आ रहा था। ये अगर हम मान लीजिए कि हम डीपी से टोकन फार्मिंग करने का जो ऑप्शन था, यहाँ पर क्या लिखा हुआ आ रहा था, जैसे हम करने की कोशिश कर रहे थे, माफ़ करना, शेष Autopool को सभी रैंक धारकों को जारी करने की प्रक्रिया से शीघ्र ही शुरू की जाएगी। इस बीच DP to token farming feature को होल्ड पर रखा गया है, कृपया कुछ दिन प्रतीक्षा करें और पुनः प्रयास करें। तो दोस्तों कहीं ना कहीं ये अपडेट आने के बाद सभी को लग गया नहीं, सिस्टम अपनी बात पर खड़ा उतरा है। एक दिसंबर का कहा था वैसे ही हुआ, कुछ भी अलग से बात नहीं किया सिस्टम ने। तो कहीं ना कहीं जो भी अपडेट आया है अच्छा अपडेट है दोस्तों। और हमें इंतज़ार है कि बहुत जल्द सिस्टम नया डिसीजन लेगा और सभी के हित में रहेगा, ऐसा उम्मीद है। तो दोस्तों मेरे इस यूट्यूब चैनल thanks all को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। और अगर आप सब्सक्राइबर हो मेरे तो आपको तो मैं टाइम टू टाइम जानकारी देता ही रहता हूँ, कुछ ना कुछ नया अपडेट आता है तो मैं तुरंत अपलोड कर देता हूँ अपने चैनल पर। तो दोस्तों मुझे फॉलो करते रहिए, जब भी कुछ नया अपडेट आता है मैं आपको तुरंत देने की कोशिश करूँगा। तो दोस्तों आज जो डेट है मैं वो भी दिखाता हूँ आपको, दो दिसंबर शुक्रवार का दिन है दोस्तों। और मैं नाइट में वीडियो बना रहा हूँ, ग्यारह बज के अट्ठाईस मिनट हो रहा है। तो दोस्तों ग्यारह बज के अट्ठाईस मिनट हो रहा है, नाइट में ही आपको मैं वीडियो दे रहा हूँ। क्यों दे रहा हूँ दोस्तों, कि आपको मैं जानकारी दे सकूँ कि जो न्यू अपडेट आया है यह बहुत जल्द और भी कुछ ना कुछ हमें नया नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। क्योंकि अभी भी बहुत सारी चीज़ें जो कि क्लियर नहीं हो पा रहा है, वो यह है कि रैंक के रैंक का डबल मतलब 200% जो जिक्र किया गया था सिस्टम ने 200% का जिक्र किया है वो मिलेगा, या फिर जितने भी आप लेवल अपग्रेड करके रखे हो, मान लीजिए कि आप क्वार्ट्ज हो तो आप पर्ल भी होंगे, आप कोरल भी होंगे, आप ओनिक्स भी होंगे, उनका भी डबल अमाउंट मिलेगा क्या? ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है दोस्तों। और कहीं ना कहीं पीवीसी मेटा को लेकर ज़्यादा ध्यान लगाया जा रहा है। तो मैं आपको अगर पीवीसी मेटा का कीमत की बात करूँ तो वो भी दिखाता हूँ दोस्तों।
मैं ट्रस्ट वॉलेट पर आ गया हूँ, ब्राउज़र के ऑप्शन को क्लिक किया, सर्च के ऑप्शन पे मैं लिखता हूँ W W dot P B C meta dot I O लिखकर मैंने सर्च किया दोस्तों। यहाँ पर हम नेटवर्क सेलेक्ट कर लेंगे, B N B smart chain. ये देखिए सर्च हो रहा है। अब मैं दो ऑप्शन है दोस्तों, एक सीड फंडिंग एक टोकन फार्मिंग का। तो मैं सीड फंडिंग के ऑप्शन को क्लिक करता हूँ। करने के बाद आप देखिए प्रोसेस होता हुआ, अब मुझे सिक्स डिजिट का पिन इंटर करना पड़ेगा। तो दोस्तों सिक्स डिजिट पिन सभी का बना हुआ है, तो मेरा सिक्स डिजिट का पिन यहाँ पर मैं इंटर करूँगा। ये देखिए दोस्तों, मैंने सिक्स डिजिट का पिन इंटर कर दिया और सबमिट के ऑप्शन को क्लिक भी कर दिया है। ये देख सकते हो आप, एक पीबीसी मेटा का जो कीमत है आपके सामने है seven point four five U S D, seven point four five U S D चल रहा है दोस्तों। तो कहीं ना कहीं धीरे धीरे ग्रोथ हो रहा है पीबीसी मेटा का भी। अगर एक बी यू एस डी में अगर बात करें तो मात्र और मात्र zero point one three P B C meta मिल रहा है। तो जो pearlvine कम्युनिटी है दोस्तों, मात्र और मात्र अभी पीबीसी मेटा में मुझे लगता है दोस्तों दस परसेंट भी हिस्सा नहीं लिए होंगे। अगर मान लीजिए यहाँ पर कभी पचास परसेंट भी कम्युनिटी आ जाता है तो यही रेट आपको सौ बी यू एस डी जाने में देर नहीं लगेगा। तो कहीं ना कहीं इंतज़ार है कि सौ बी यू एस डी का एक पीबीसी मेटा बने। एक बी यू एस डी, एक पीबीसी मेटा का कीमत दोस्तों कम से कम सौ बी यू एस डी बनना चाहिए, ऐसा सबका उम्मीद है और बहुत जल्द बनने की उम्मीद जताई जा रही है। तो कहीं ना कहीं बात यहाँ पर यह आता है कि अगर सौ बी यू एस डी बनता भी है तो हम स्वैप कर पाएंगे, कब स्वैप कर पाएंगे, ऐसा सबका इंतज़ार है। तो कहीं ना कहीं सिस्टम को बनने में दोस्तों समय लगेगा, खुद का ब्लॉकचेन लाने में एक टाइम तो लगेगा दोस्तों, लेकिन बहुत जल्द आना चाहिए कुछ ना कुछ नया, जिससे कि सबको अर्निंग हो पाए, स्वेपिंग आ जाए, बैंक विड्रॉल हो जाए, डीपी का भी कुछ कीमत रह नहीं गया है। तो कहीं ना कहीं एक समय ऐसा था कि एक एक डीपी मिलना बहुत कीमत रखता था, मायने रखता था, लेकिन लोगों के पास अभी वॉलेट में मैं देख पाता हूँ कि हज़ारों डीपी पड़े हुए, लेकिन वो किसी काम के नहीं है। अगर किसी को बेचने जाते तो कोई लेने वाला नहीं है। उसका सबसे बड़ा रीज़न क्या है दोस्तों कि pearlvine में बैंक विड्रॉल बंद हो गया है, ये सबसे बड़ा रीज़न है। अगर बैंक विड्रॉल अगर चालू भी रखता सिस्टम तो कहीं ना कहीं ये जो डीपी देख पा रहे हो इनका रेट बना हुआ रहता मार्केट में। और DP to token farming अभी बंद कर दिया गया है। तो कब तक बंद कर दिया गया? जब तक हर रैंक में Autopool नहीं आ जाते तब तक कहीं ना कहीं बंद रखा गया है। तो अब देखो Autopool किस बेस पे आएगा, आने वाला टाइम ही बताएगा। मैं आशा करता हूँ सिस्टम से कि कम्युनिटी का हित में ही सब कुछ डिसीजन हो और सब कुछ बढ़िया हो जाए और कहीं ना कहीं फिर से pearlvine में सब वर्किंग फिर से शुरू कर दे, क्योंकि दोस्तों वर्किंग काफ़ी दिन से बंद पड़ा है प्लान ए में।
पहले हम जब pearlvine का अकाउंट ओपन करते थे तो कहीं ना कहीं हमें यहाँ पर अलग ही झलक देखने को मिलता था। यहाँ पर एक एक दिन में हज़ारों साइन अप होते थे दोस्तों, एक एक दिन में हज़ारों यहाँ पर आइडिया एक्टिव होता था। लेकिन अब ये रजिस्टर पेज में बहुत कम ही रजिस्टर हो पाते हैं, क्योंकि अभी देख पा रहा था उन्हीं का अकाउंट रजिस्टर हो रहा हो रहा था जो डीपी से टोकन फार्मिंग कर रहे थे और नए यूज़र थे, उन्हीं का सिर्फ रजिस्टर करके यहाँ पर डीपी से टोकन फार्मिंग करवाया जा रहा था। लेकिन अभी सब कुछ बंद है और कब तक बंद रहेगा ये तो मुझे भी नहीं पता है दोस्तों, डीपी से टोकन फार्मिंग कब शुरू होगा। लेकिन जब भी हो सबके हित में हो। और साथ में बात करें तो सिस्टम की, सिस्टम दोस्तों ज़रूर कुछ ना कुछ करेगा, क्योंकि इसके पास क्राउड है। जब भी pearlvine इंटरनेशनल नया अपडेट लाता है तो बहुत कुछ ध्यान में रखते हुए ला, लाता है। तो उम्मीद है और सिस्टम ने कहीं ना कहीं एक्टिवनेस दिखाना चाहिए। और एक चीज़ और देख पा रहे होंगे, जो दीपावली का हैप्पी दीपावली जो लिखा हुआ रहता था, यहाँ पे दीपावली का जो पोस्टर आता था वो हट गया है साइड से। ये भी एक लेटेस्ट अपडेट है। तो दोस्तों मेरे वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करवाइए अपनी टीम से, क्योंकि टाइम टू टाइम जानकारी मैं लाता रहता हूँ। तो दोस्तों आप बने हुए हो, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ अगले वीडियो में। टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।